आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। अगर आप नए हैं मेरे यूट्यूब चैनल पर तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को नए नए वीडियो मिलते रहें। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है भारत की जलवायु को लेकर के और NCERT आधारित आपका जो पूरा मैटर है वो रहता है और एमसीक्यू हम पर्सन कर रहे हैं जो कि प्रतियोगिता परीक्षाओं में आपको काम आएंगे और काफ़ी आपके लिए यूज़फुल रहेंगे। चलिए बात कर लेते हैं पहले प्रश्न को लेकर के। आज का जो पहला प्रश्न है वो है कि भारत की जो जलवायु है वो कैसी है। तो आपको ये बताना है कि भाई जो भारत की जलवायु है वो किस प्रकार की जलवायु है, इसके बारे में आपको बताना है। क्या उष्ण मानसूनी है, क्या मानसूनी है, उष्ण आर्द्र है, शीतोष्ण है। तो देखिए भारत की अगर जलवायु की आप बात करते हो तो भारत की जलवायु किस प्रकार की है? उष्ण मानसूनी जलवायु है। किस प्रकार की है? उष्ण मानसूनी जलवायु है। यहाँ जो मानसून शब्द आता है, कौन सा मानसून जो शब्द आता है ये किस भाषा का है? ये है अरबी भाषा का है। किस भाषा का है? मानसून शब्द अरबी भाषा का है। और अरबी अरबी भाषा के जो मौसम है, अरबी भाषा का जो मौसम है, मौसम से, ठीक है, तो मानसून जो है अरबी अरबी शब्द जो है अरबी भाषा के मौसम शब्द से लिया गया है। तो ये आपको ये जो मानसून है अरबी भाषा का जो मौसम शब्द है इससे मानसून का मानसून शब्द लिया गया है। अब इसका मतलब क्या होता है, जो तात्पर्य की अगर आप बात करोगे भाई इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है ऋतु परिवर्तन। जब भी ऋतु परिवर्तन होगा और ऋतु परिवर्तन के साथ साथ क्या क्या होगा, मानसून पवनों की जो दिशा है तथा वर्षा करने की जो क्षमता है उसमें भी परिवर्तन आ जाता है। तो भारत की जो जलवायु है किस प्रकार की है, उष्ण मानसूनी है। तो ये तो अपन ने बात की जलवायु को लेकर के, और ये बात की हमने मानसून को लेकर के। मानसून शब्द किस भाषा का, अरबी भाषा का मौसम से लिया गया है और इसका तात्पर्य जो है आपको बता दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने कहा कि विश्व की समस्त प्रकार की जलवायु भारत में पाई जाती है। अब आपको ये बताना है कि निम्न में से किसने ये कहा कि विश्व की समस्त प्रकार की जलवायु भारत में पाई जाती है, यानी कि विश्व में, पूर्ण विश्व में जो जलवायु पाई जाती है वो सारी की सारी जलवायु भारत में भी पाई जाती है। तो इसका मतलब पूरी जलवायु जो है, जो विश्व में जलवायु चाहे बिल्कुल शीत है, बिल्कुल उष्ण है, किसी भी प्रकार की जलवायु है तो वो यहाँ भारत में पाई जाती है। जितनी प्रकार की जलवायु विश्व में पाई जाती है उतनी ही प्रकार की जलवायु भारत में भी पाई जाती है। ऐसा किसने कहा? तो ऐसा कहने वाले कौन है? मार्सडेन है। कौन है? मार्सडेन है। मार्सडेन ने कहा कि विश्व की समस्त प्रकार की जलवायु भारत में पाई जाती है।
अगला जो क्वेश्चन है कि जेट प्रवाह की कौन सी शाखा भारत में शीतकालीन चक्रवात लाने में सहायक होती है? अब जैसे आप बात करो कि भाई जेट प्रवाह की कौन सी शाखा, तो आपको यहाँ ध्यान रखना है कि जब भी शीतकालीन चक्रवात की बात आती है तो पश्चिमी जो जेट प्रवाह है वो भारत में शीतकालीन चक्रवात लाने में सहायक होती है। कौन सी? पश्चिमी। अगला जो प्रश्न है कि भारत के किस भाग में पश्चिमी विक्षोभों द्वारा शीत ऋतु में वर्षा होती है? जब भी शीत ऋतु की बात आए और उस शीत ऋतु में अगर पश्चिमी विक्षोभों द्वारा शीत ऋतु में वर्षा होने की जब भी बात आती तो आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। क्या ध्यान रखोगे कि इसमें जो उत्तरी पश्चिमी भारत में वर्षा होती है किसके द्वारा? पश्चिमी विक्षोभों द्वारा। कब होती है? शीत ऋतु में। और उत्तरी पश्चिमी भारत में वर्षा होती है, ये आपको पता चल गया। ये क्या है कि जो पश्चिमी विक्षोभ हैं, कौन से पश्चिमी विक्षोभ जो हैं, ये भारतीय उपमहाद्वीप में जाड़े के मौसम में, कब? जाड़े के मौसम में पश्चिम तथा उत्तर पश्चिम से प्रवेश करते हैं। और इनका जो जन्म है वो कहाँ होता है? भूमध्य, कहाँ होता है? भूमध्य सागर पर। किस पे होता है? भूमध्य सागर पर, ठीक है। और भारत में इन, इनका जो प्रवेश है वो पश्चिमी जेट प्रवाह द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है? पश्चिमी, पश्चिमी जेट प्रवाह के द्वारा होता है। तो आपका पश्चिमी विक्षोभ कहाँ उत्पन्न होते हैं? भूमध्य सागर पर। किसके द्वारा आते हैं? पश्चिमी जेट प्रवाह के द्वारा आते हैं। शीत ऋतु में कहाँ वर्षा करते हैं? उत्तर पश्चिमी भारत में करते हैं। अगला प्रश्न है आपका कि भारत के कौन से भाग में लौटती हुई मानसून द्वारा शीत ऋतु में वर्षा होती है? आपको ये बताना है कि जब मानसून लौटता है, भारत की हम बात करें तो जो भारत के, भारत का ऐसा कौन सा भाग है जिससे लौटता हुआ मानसून द्वारा शीत ऋतु में वर्षा होती है? एक तो भारत में, दूसरा है कि लौटता हुआ जो मानसून है उसके द्वारा शीत ऋतु में वर्षा होती है, कहाँ होती है ये आपको बताना है। तो ये देखिए, अगर आप बात करोगे तो इसमें मालाबार तट, मालाबार तट इसमें, इसमें क्या हो गया कि मालाबार तट दो बार लिखा गया, तो चलो कोई दिक्कत नहीं है, फिर भी अपना प्रश्न पूरा बनता है। अभी बात कर लेते हैं कि इसमें प्रश्न जो आपसे पूछा गया कि भारत के कौन से भाग में लौटती हुई मानसून द्वारा शीत ऋतु में वर्षा होती है, तो यहाँ जो वर्षा होती है वो होती है कोरोमंडल तट तमिलनाडु में, ठीक है। तो ये यहाँ लौटते हुए मानसून द्वारा शीत ऋतु में वर्षा होती है। जबकि ये मालाबार तट और जो कोंकण तट हैं ये दोनों के दोनों कहाँ हैं? ये मालाबार तट और कोंकण तट यहाँ आपको यानी पश्चिमी घाट पर मिलेंगे, जबकि आपका ये जो कोरोमंडल तट है आपको यहाँ तमिलनाडु में मिलेगा, जबकि यहाँ उत्तरी सरकार जो तट है वो स्थित है। तो जब उत्तरी हम शीत ऋतु में वर्षा ऋतु की शीत शीत में हम वर्षा ऋतु की अगर बात करते हैं, वर्षा की अगर हम बात करते हैं, शीत शीत ऋतु में वर्षा की अगर हम बात करते हैं, तो ये मानसून जब लौटता है, लौट लौट कर के आने की वजह से यहाँ बंगाल की खाड़ी से आर्द्रता ग्रहण करता है और इन क्षेत्रों में वर्षा कर देता है। अगला क्वेश्चन है कि सामान्य प्रति 165 मीटर की ऊंचाई पर कितने डिग्री सेंटीग्रेड तापमान में तापमान कम हो जाता है? यानी कि 165 मीटर की ऊंचाई पे जैसे ही आप जाओगे तो कितना डिग्री सेंटीग्रेड तापमान कम हो जाता है, ये आपको बताना है। तो इसमें जो है आपका कि आप प्रति 165 मीटर की ऊंचाई पे जाओगे तो कम से कम एक डिग्री सेंटीग्रेड तापमान कम हो जाता है। कितना? एक डिग्री सेंटीग्रेड तापमान कम हो जाता है। अब इसके पीछे अगर कारणों की अगर हम बात करें, देखिए अब इससे प्रभाव क्या पड़ता है इसका, कि इस कारण से हिमालय के जो उच्च ढाल होते हैं वहाँ हमेशा क्या जमी रहती है, बर्फ जमी रहती है। और फिर ये बात कर लेते हैं भैया फैक्टर क्या बनेगा कि एक ही अक्षांश पर स्थित, एक ही अक्षांश पर स्थित होते हुए भी, यानी कि मतलब कोई भी भाग जो है एक ही स्थान पर, एक ही अक्षांश पर स्थित है और उसकी ऊंचाई में भिन्नता है, तो इस कारण से क्या है ग्रीष्मकालीन औसत तापमान ना उसमें अंतर आता है। तो जैसे कि ऊंचाई की हम बात करें और एक ही अक्षांश पर ये स्थित है, तो मसूरी में 24 डिग्री सेंटीग्रेड, जबकि देहरादून में 32 डिग्री सेंटीग्रेड था, अंबाला में 40 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान रहता है। तो ये अगर हम बात करते हैं तो एक ही अक्षांश पर है, लेकिन अंतर किसका आता है, ऊंचाई का अंतर आता है। अगला जो प्रश्न है, भारत के पश्चिमी तटीय क्षेत्र में वर्षा का वार्षिक औसत कितना रहता है, ये आपको बताना है। भारत के पश्चिमी तटीय क्षेत्र में वर्षा का वार्षिक औसत कितना रहता है, तो हम बात करते हैं तो 200 सेंटीमीटर से अधिक रहता है। कितने? 200 सेंटीमीटर से अधिक रहता है। इन क्षेत्रों में जब दक्षिणी पश्चिमी जो मानसून आता है तो इन क्षेत्रों में वर्षा हो जाती। फिर ये ढाल की बात करें तो यहाँ वृष्टि छाया क्षेत्र रह जाता है। अगर दक्षिणी पश्चिमी मानसून की अगर हम बात करते हैं तो इन क्षेत्रों में यानी पश्चिमी जो तटीय क्षेत्र है उसमें वर्षा अधिक होती है, 200 सेंटीमीटर से अधिक होती है, और यहाँ जो ढाल रह जाता है तो ये वृष्टि छाया क्षेत्र रह जाता है।
अगला जो प्रश्न है, वर्षा ऋतु में वायुमंडल में सर्वाधिक आर्द्रता विद्यमान रहती है। तो ये प्रश्न आईएएस उन्नीस सौ बानवे में पूछा गया था कि वर्षा ऋतु में वायुमंडल में सर्वाधिक आर्द्रता विद्यमान रहती है, तो कब रहती है ये पूछा गया आपसे। तो इसके बारे में आप जब भी महसूस करते हैं वर्षा ऋतु में और वायुमंडल में सर्वाधिक आर्द्रता की स्थिति जब आप देखते हैं तो ये रहती है कभी? प्रातः काल में। कब रहती है? प्रातः काल में। अगला क्वेश्चन है, प्रत्यावर्ती मानसून किस भाग से आर्द्रता ग्रहण करती है? यानी प्रत्यावर्ती मानसून जाता है, उत्तर की तरफ जाता है, फिर वापस रिटर्न आता है जैसे ही, तो सर्दियों में सर्दियों में जो प्रत्यावर्ती मानसून हो जाता है, उल्टा हो जाता है, मानसून जाने के बाद में रिटर्न आता है, तो उस समय पूछा जा रहा है कि उस समय आर्द्रता मानसून कहाँ से ग्रहण करता है, ये आपको बताना है। तो ये है जो है वो बंगाल की खाड़ी से ग्रहण करता है। किससे करता है? बंगाल की खाड़ी से। जब ये इधर आता रहता है मानसून, तो यहाँ बंगाल की खाड़ी है, यहाँ से आर्द्रता ग्रहण करता है और फिर आते आते यहाँ तमिलनाडु क्षेत्र में वर्षा भी करता है। तो कहाँ से आर्द्रता ग्रहण करता है? बंगाल की खाड़ी से। अगला जो क्वेश्चन है, भारत में जनवरी माह में या मास में वायु जेट स्ट्रीम की स्थिति क्या होती है? ये पूछा गया है आपसे कि भारत में जनवरी मास में, भारत में जनवरी माह की बात कर रहा है, वायु जेट स्ट्रीम की स्थिति क्या होती है या क्या रहती है। तो जनवरी में भारत में वायु जेट स्ट्रीम की स्थिति क्या रहती है? तो जब जनवरी की अगर बात आती है तो ये क्या है, जेट स्ट्रीम है, वो उत्तर से, हिमालय के उत्तर से खिसक करके दक्षिण की ओर हो जाती है। तो हिमालय के दक्षिण की ओर पश्चिम से पूरब दिशा में होती है, पश्चिम से पूरब दिशा में होती है हिमालय के दक्षिण की ओर। चलिए आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में दोबारा मुलाकात करते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।